हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। स्वागत है बच्चों मेरे YouTube channel organic chemistry by Aman Thakur. तो बच्चों आज का जो हमारा टॉपिक है, जो आज हम पढ़ने वाले हैं, जो हम डिस्कस करेंगे, वो करेंगे polymerization इन Alkenes. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही सिंपल टॉपिक है। जब मैं बात polymerization की बात करता हूं बच्चों, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि ये डे टू डे लाइफ में हमें हर जगह यूज़ होती है। Polymerization से जो हमें प्रोडक्ट मिलते हैं डे टू डे लाइफ में हर जगह यूज़ हो रहे हैं। प्लास्टिक आप कहीं पे भी यूज़ करेंगे वो सारा सारा polymerization से ही हमें मिलता है, चाहे वो पॉलीथीन का लिफाफा हो, चाहे मेरे हाथ में मार्कर है जो ये प्लास्टिक बना ये भी polymerization से ही बना है, ये डस्टर है ये भी polymerization से ही बना है, जो पॉलीथीन हम मार्केट में यूज़ करते हैं वो भी polymerization से ही बनता है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है polymerization, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, डे टू डे लाइफ में हर जगह यूज़ होती है, ठीक है। तो अब मैं अगर बात करूं कि polymerization हम कहते किसे हैं, polymerization टर्म होती क्या है, तो जो सिंपलेस्ट वे है, सिंपलेस्ट वे में अगर इसको डिफाइन करूं तो सिंपलेस्ट वे में polymerization हम उस प्रोसेस को कहते हैं जब बहुत सारे स्मॉल मॉलिक्यूल ज्वाइन करके एक बड़ा मॉलिक्यूल बनाए, joining of many small molecules to give a big molecule, उस प्रोसेस को हम कहते हैं polymerization. सिंपल सी बात है, समझ आई बात। अब अगर मैं एग्जांपल से बात करूं, सपोज ये मेरे पास इथाइलिन का मॉलिक्यूल है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हाई हीट और हाई प्रेशर में जब ये मॉलिक्यूल जुड़ के अपने पास एक मॉलिक्यूल बनाए, उसको हम कहते हैं पॉलीइथाइलिन, और उस प्रोसेस को हम कहते हैं polymerization. इथाइलिन से पॉली मतलब बहुत सारी इथाइलिन, बहुत सारी इथाइलिन क्या बन गई, पॉलीइथाइलिन। जब एक इथाइलिन का मॉलिक्यूल लिया हमने, जब वो ज्वाइन होके हमारे पास एक लॉन्ग चेन बन गई, लॉन्ग चेन बन गई, लॉन्ग चेन का एक मॉलिक्यूल बन गया, उस मॉलिक्यूल को हम कहते हैं पॉलीइथाइलिन। और उसकी एक यूनिट जो है वो एक यूनिट ये है, इस एक उस पॉलीमर की एक यूनिट को हम कहते हैं मोनोमर, उस एक यूनिट को हम कहते हैं मोनोमर। बात समझ में आ गई यहाँ तक, सिंपल सी बात है। आगे इसके मैकेनिज्म को भी समझेंगे, किस तरह से मैकेनिज्म चलता है, मैकेनिज्म किस तरह से चलता है उसको भी समझेंगे, क्या क्या स्टेप आते हैं उस चीज़ को भी डिटेल में समझेंगे, ठीक है बच्चों। अब इसमें एक चीज़ और है, जो polymerization टर्म है, जो polymerization टर्म है ग्रीक के दो वर्ड से बनी है, पॉली और मेरोस। कहीं पूछेगा नहीं आपको कोई, पर आपको पता होना चाहिए क्या polymerization जब हम पढ़ रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए। पॉली मतलब मैनी, पॉली मतलब मैनी, और ग्रीक में मीरोस का मतलब होता है पार्ट्स। तो सिंपल सी बात है, many parts, many parts polymerization कहाँ से आया है, पॉली और मैरो से। तो ये तो बात होगी कि polymerization क्या होती है, इस स्टेप की हमने बात कर ली, प्रोसेस की बात कर ली, डिफाइन हमने उसको कर लिया किस तरह से करते हैं, हमें समझ आ गया। अब इसके मैकेनिज्म को भी देख लेते हैं, polymerization होता किस तरह से, उसके मैकेनिज्म की भी बात कर लेते हैं। चलिए आइए उसके मैकेनिज्म की बात करते हैं। चलिए बच्चों, अब मैं मैकेनिज्म की बात कर रहा हूँ polymerization की। तो polymerization तो मुझे प्रोसेस पता है, मुझे क्या करना है उस प्रोसेस में, मुझे करना क्या है, छोटे छोटे मॉलिक्यूल को जोड़ के एक बड़ा मॉलिक्यूल बनाना है, छोटे छोटे मॉलिक्यूल को जोड़ के एक बड़ा मॉलिक्यूल बनाना है। तो ये किस तरह से चलता है, ये रिएक्शन किस तरह से होता है, इसका मैकेनिज्म किस तरह से होता है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो बच्चों जो polymerization का रिएक्शन है, polymerization का जो रिएक्शन है उसको हमें स्टार्ट करने के लिए हमेशा एक कैटलिस्ट चाहिए होता है, एक रिएक्टेंट हमेशा चाहिए होता है। स्टार्ट करने के लिए एक कैटलिस्ट हमेशा चाहिए होता है। जनरली हम पेरोक्साइड यूज़ करते हैं, जनरली हम एक पेरोक्साइड यूज़ करते हैं। पेरोक्साइड जनरली, पेरोक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है? R C O O twice. ये पेरोक्साइड यूज़ करते हैं उसको स्टार्ट करने के लिए, रिएक्शन के polymerization को स्टार्ट करने के लिए हम जनरली स्मॉल अमाउंट में पेरोक्साइड का यूज़ करते हैं। पेरोक्साइड का काम क्या होता है हमारे पास? पेरोक्साइड हमारे पास टूटती है फ्री रेडिकल में। पेरोक्साइड का काम क्या होता है? पेरोक्साइड हमें देता है आर का फ्री रेडिकल। पेरोक्साइड हमें देता है आर का फ्री रेडिकल। अब ये आर का फ्री रेडिकल क्या करता है? सपोज मेरे पास ये आर का फ्री रेडिकल है, ठीक है। अब मैंने इथाइलिन का मॉलिक्यूल लिया। इथाइलिन का मॉलिक्यूल क्या होता है मेरे पास? C H two double bond C H two, ठीक है। ये इथाइलिन का मॉलिक्यूल है। अब रेडिकल अनस्टेबल है, रिएक्टिव स्पीसीज है, अनस्टेबल है, इसको क्या है? इसको अपना इलेक्ट्रॉन चाहिए। एक इलेक्ट्रॉन इसके पास ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए कम है, तो एक इलेक्ट्रॉन कहाँ से लेगा? इस डबल बॉन्ड से। यहाँ डबल बॉन्ड पे इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन करेगा शेयर इसके साथ, और ये वाले बॉन्ड का जो इलेक्ट्रॉन है ये वापस जाएगा कार्बन के पास। तो मेरे पास क्या बन जाएगा? R C H two C H two पे कार्बन के ऊपर रेडिकल, ठीक है। बात समझ में आ गई, एक रेडिकल बन गया। अब ये रेडिकल फर्दर क्या करेगा? ये रेडिकल फर्दर इथाइलिन के मॉलिक्यूल से रिएक्ट करेगा। फर्दर ये भी तो रिएक्ट करेगा, इसको भी तो स्टेबिलिटी चाहिए, इसको भी स्टेबिलिटी चाहिए। ये फर्दर किससे रिएक्ट करेगा? इथाइलिन के मॉलिक्यूल से फिर से रिएक्ट करेगा, फिर से रिएक्ट करेगा। अब क्या हुआ? एक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन दो, यहाँ बॉन्ड टूटा, ये कार्बन को छोड़ा वापस, मेरे पास एक और जुड़ गया C H two C H two, साथ में सी एच टू और जुड़ गया, C H two C H two, और इसके ऊपर अब आ गया एक, ये बन गया रेडिकल, ठीक है। ये प्रोसेस लगातार कॉन्टिन्यूसली चलती रहेगी। अब ये अगले सी एच टू इथाइलिन से जुड़ेगा, उसका जो बनेगा वो उससे अगले इथाइलिन से जुड़ेगा, इस तरह से चलता रहेगा जब तक लास्ट इथाइलिन खत्म नहीं हो जाती। तो इस पहले दो स्टेप को हम कहते हैं इनिशिएशन, ये होती है इनिशिएशन, और ये वाला स्टेप है हमारे पास प्रोपेगेशन, ये हमारे पास स्टेप है प्रोपेगेशन। और टर्मिनेशन कहाँ जाके होगी? जब हमारे पास लास्ट रेडिकल बन के जुड़ेगा, जब लास्ट रेडिकल मेरे पास बचेगा, जब एक ये सी एच टू का रेडिकल बचेगा, जब ये लास्ट रेडिकल बचेगा, जब ये इसके साथ पूरी चेन के साथ जुड़ेगा तो हमारा रिएक्शन खत्म हो जाएगा। I hope आपको समझ आया होगा, सिंपल सा टॉपिक था, ठीक है। कोई डाउट होगा तो कमेंट करके जरूर पूछिएगा, और लेक्चर अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे मोटिवेशन के लिए।